में। दोस्तों, जब से RRB NTPC का रिजल्ट अनाउंस हुआ है, जब से आप लोगों का ये जो प्रोटेस्ट है ये लगातार शुरू हो चुका है। ट्विटर पर देखा जाए तो रेलवे स्कैम के नाम से लाखों ट्वीट हो चुके हैं। RRB NTPC के रिजल्ट को रिवाइज़ कराने को लेकर सभी यूट्यूबर्स एकजुट हो चुके हैं। जितने भी टीचर्स हैं सभी प्रयास कर रहे हैं कि RRB NTPC का रिजल्ट रिवाइज़ किया जाए। दोस्तों, ये वाजिब भी है क्योंकि अभी 20 गुना कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होना था RRB NTPC के अंदर, जिसमें बताया गया था कि CBT 1 सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए होगा, लेकिन यहाँ पर CBT 1 के अंदर पोस्ट वाइज कट ऑफ बता दी गई है, यानी कि पहले से ही डिसाइड कर दिया है कि किसको कौन सी पोस्ट मिलेगी। इस पोस्ट और जो कैंडिडेट CBT 1 में क्वालिफाइड है, जिस पोस्ट के लिए क्वालिफाइड है उसके लिए ही वो फाइट कर सकता है, बाकी पोस्टों के लिए फाइट नहीं कर सकता। तो क्वालिफाइंग नेचर का एक क्या हुआ, 20 गुना कैंडिडेट्स को बुलाना था हर पोस्ट के लिए। अगर क्वालिफाइंग नेचर को भी देखा जाए तो यहाँ पर 20 गुना कैंडिडेट्स होते ही नहीं है। एक कैंडिडेट्स का जिसके 91 मार्क्स हैं, मान के चलिए उसका लेवल 1 में नाम है, तो लेवल 2 में नाम है, तो लेवल 3, लेवल 4, लेवल 5, लेवल 6, लेवल 6 की कट ऑफ काफ़ी कम गई है स्टेशन मास्टर की, उसमें भी नाम ऑटोमेटिकली आ जाता है। तो कहीं ना कहीं एक कैंडिडेट जो है पाँच पाँच जगह सिलेक्शन ले रहा है। अगर एक कैंडिडेट 5 जगह सिलेक्शन लेता है तो वहीं पर आप लोग देख सकते हैं 4 से 5 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया गया है, किसी में 6 गुना, किसी में 7 गुना, 8 गुना से ज़्यादा किसी भी जोन में कैंडिडेट्स को नहीं बुलाया गया है। तो लगभग जो देखा जाए रेशो, तो लगभग जो है 8 गुना तक जो है कैंडिडेट्स को बुलाया गया है किसी जोन के अंदर, और 8 गुना कैंडिडेट्स तो आप लोगों का साइको टेस्ट के अंदर ही बुलाए जाएंगे। तो यहाँ पर अगर साइको टेस्ट की बात करें रेलवे के अंदर स्टेशन मास्टर के लिए, तो कहीं ना कहीं ये एक तरफा हो जाएगा उन कैंडिडेट्स के लिए कि उनको पेपर में अटैम्प्ट होना है, इसके बाद कोई कोई क्वालिफाइंग मार्क्स लेने के बाद उनका साइको के लिए बुलाया जाएगा उन्हें, क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन तो रहा नहीं है। उन कैंडिडेट्स के लिए तो सही है जिनका इसमें सिलेक्शन हो गया है, क-, कम कंपटीशन में वो अच्छी तैयारी कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स लेकर उनके चांसेस बन जाते हैं सिलेक्शन के। लेकिन जो कैंडिडेट्स क्वालिफाइंग नेचर को देखकर इसकी तैयारी कर रहे थे उनके 70 मार्क्स होते हुए भी सिलेक्शन नहीं हुआ है। कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके 75, 80 पर भी सिलेक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि अगर इंटर की बात करें तो उसके अंदर जो कट ऑफ है लगभग सभी जोन की कट ऑफ जनरल कैटेगरी के अंदर 90 प्लस गई है, अ, कुछ एक दो पोस्टों को छोड़कर। तो 90 प्लस मार्क्स, अ, स्कोर करने थे उनको CBT 1 में क्वालिफाइंग नेचर के लिए। बल्कि इतने नंबर पर तो आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा जितने नंबर पर इन्होंने क्वालिफाइंग नेचर की कट ऑफ निकाली है। नॉर्मलाइजेशन भी कुछ इस तरीके से ही मिला है, किसी कैंडिडेट को 30 प्लस नॉर्मलाइजेशन मिल गया है तो किसी को नेगेटिव में नॉर्मलाइजेशन देखने को मिला है। पोस्ट के माध्यम से मैंने सभी की कट ऑफ डाल दी है और नॉर्मलाइजेशन के भी मैंने कुछ स्क्रीनशॉट दिए हैं जिसके अंदर नेगेटिव नॉर्मलाइजेशन भी आप लोगों को देखने को मिला है। तो कई कैंडिडेट्स को नेगेटिव नॉर्मलाइजेशन मिला है तो वहाँ पर उन कैंडिडेट्स के मार्क्स ऑटोमेटिकली इंक्रीज नहीं हुए हैं। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके 100 प्लस मार्क्स भी मिले हैं, नॉर्मलाइजेशन अच्छा मिला है उनको, इस कारण से उनके मार्क्स 100 प्लस हो चुके हैं।
तो सी बी टी वन की कट ऑफ इस कारण से जो है वेरी कर रही है, काफ़ी हाई कट ऑफ गई है। अगर 20 गुना कैंडिडेट्स को मिलाया बुलाया जाए, अगर अभी 8 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया गया है तो लगभग दो, दो गुना कैंडिडेट्स और बुलाए जाएंगे, तो कहीं ना कहीं इसकी जो कट ऑफ है वो कम हो जाएगी और कम कट ऑफ के बाद मैक्सिमम कैंडिडेट्स जो है सी बी टी टू में भी क्वालिफाई कर सकते हैं, अपीयर कर सकते हैं। अगर वो कैंडिडेट सी बी टी टू में अपीयर करते हैं तो कहीं ना कहीं चांसेस बन जाते हैं। अभी तो उनके पास बिल्कुल भी चांसेस नहीं है, तो उनके पास एक ही जरिया है RRB NTPC में अंदर आने का, वो ये है कि वो प्रोटेस्ट करें। प्रोटेस्ट जो है डिजिटली भी हो सकता है और आप लोग किसी भी माध्यम से प्रोटेस्ट कर सकते हैं। अभी तो देखिए हम साथ दे सकते हैं आप लोग का डिजिटल प्रोटेस्ट का, तो आप लोग ट्विटर पर जाकर कैंपेन कर सकते हैं। जैसे भी ट्विटर पर कोई कैंपेन का स्टेटस आता है, बड़े यूट्यूबर्स के द्वारा कोई कैंपेन निकाला जाता है, तो आप लोगों को हमारी तरफ से वो शेयर कर दिया जाएगा। आप लोग भी उसमें पार्टिसिपेट कीजिएगा और हम भी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे RRB NTPC के रिजल्ट को रिवाइज़ कराने को लेकर। तो ये लगातार प्रयास रहेगा ssc exam warrior, warrior team का कि आप लोगों के साथ बने रहें और आप लोग का रिजल्ट जो है रिवाइज़ किया जाए। आरआरबी एएलपी टेक्नीशियन का जिस तरीके से रिजल्ट को रिवाइज़ किया गया था उसी तरीके से RRB NTPC का भी रिजल्ट रिवाइज़ हो। तो जैसी कोई अपडेट आती है तो आप लोगों को लगातार हमारे चैनल से मिलती रहेगी। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ की ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोगों को लगातार मिलती रहे।